साहस, सरोकार।
सड़क सुरक्षा को लेकर जागरूकता अभियान, बाइक सवारों को फूल देकर बताया यातायात का नियम। नाराज किसानों ने किया बवाल, पुलिस ने घर में घुसकर किया मारपीट। सड़क सुरक्षा रथ को किया हरी झंडी दिखाकर रवाना, लोगों को किया जागरूक करने का काम। जिले में ऑरेंज अलर्ट जारी, ठंड से बचाव के दिए गए सुझाव। पुलिस ने किया अपहरण, नाबालिग को बरामद, नाबालिग के पिता ने दर्ज कराई थी प्राथमिकी। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है बिहार की खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। मुजफ्फरपुर में जिले के मैठी टोल प्लाजा एन एच संतावन पर सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा कार्यक्रम के तहत जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई और इस दौरान कार्यक्रम में उपस्थित एन एच ए आई के रीजनल ऑफिसर अवधेश कुमार ने बिना हेलमेट के बाइक एवं बिना सीट बेल्ट लगाए चार पहिया वाहन के चालकों को गुलाब का फूल देकर यातायात नियमों के बारे में समझाया। इसके साथ ही वाहन चलाते समय मोबाइल का प्रयोग और नशे में ड्राइविंग, गलत ओवरटेक नहीं करने समेत कई दिशा निर्देशों का पालन करने की अपील की।
सड़क सुरक्षा सप्ताह के अंदर में आ, हमारी जो एजेंसी है जो इस सड़क को मेंटेन कर रही है, उनको इन, निर्देश दिया गया है कि पम्पलेट को जगह जगह, पम्पलेट तो इन्होंने छपवाए बहुतायत मात्रा में, बट उसको जन जन तक पहुंचाने के लिए कम्यूटर्स के हाथ भी इनको मतलब उनको ये देना है जहाँ पे इकट्ठा रहते हैं, जैसे बस ले बाई, सड़क ट्रक ले बाई है, और जहाँ पे ज़्यादा ये कम्यूटर्स इकट्ठा होते हैं वहाँ पे जाकर के उनको लोगों में बांटना और निवेदन भी करना कि इनको अच्छे से पालन करें और ये उनके हित की है और जनता के हित की भी है। उनके साथ साथ जो चूँकि रोड पे केवल गाड़ियाँ ही नहीं चलती है, पैदल कम्यूटर्स भी चलते हैं, उनकी भी सुरक्षा के लिए के लिए ये है।
खबर बक्सर से है, जहां आधी रात को पुलिस ने बानरपुर गांव में घर में घुसकर मारपीट किया, जिसे नाराज किसानों ने एसजीवन गेट पर जमकर बवाल काटा। बता दें, इस दौरान आगजनी में कई गाड़ियां जलकर खाक हो गई। हालांकि पुलिस ने इस दौरान उपद्रवियों को रोकने को लेकर कई राउंड फायरिंग भी किया।
वहाँ सर रात में आई और हमारे ये जो हम किसान लोग अपना गेट जाम किए थे, जिसके कारण उचित मुआवजा नहीं मिल रहा था, उसी के कारण पुलिस आकर बेरहमी से हमारे घर में फैमिली और वगैरह का अच्छे से उन लोगों को मारपीट कर जाकर उन लोगों को चार लोगों को गिरफ्तार किए और घर में लेडीज और औरतों को बेरी बेरहम तरीके से पीटे।
खबर नवादा से है, जहां समाहरणालय परिसर से D M Udita Singh, S D O Umesh Kumar Bharti, D D C Deepak Mishra, D T O ने हरी झंडी दिखाकर जागरूकता रथ को रवाना किया। बता दें, नवादा डी टी ओ ने बताया कि सड़क सुरक्षा सप्ताह को लेकर जागरूकता रथ को रवाना किया गया है। ये जागरूकता रथ जिले के विभिन्न जगहों पर जाकर लोगों को सड़क सुरक्षा के नियमों से अवगत कराएगा, साथ ही लोगों को जागरूक करने का काम करेगा। बता दें, मौके पर जिलाधिकारी उदिता सिंह, डी डी सी दीपक कुमार मिश्रा और एस डी एम उमेश कुमार भारती समेत कई पदाधिकारी उपस्थित थे।
सत्रह जनवरी तक सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन किया गया है। इसमें अभी जिला पदाधिकारी अध्यक्ष जिला सड़क सुरक्षा समिति के द्वारा सड़क सुरक्षा रथ को झंडा दिखाकर रवाना किया गया है। इससे इस कार्यक्रम का उद्घाटन हुआ है, प्रारंभ किया गया है। अब आगे इसमें जो चालक गाड़ी को चलाते हैं उनका हेल्थ चेकअप कराना है, उनकी आँख जांच, नेत्र जांच होगा, उन्हें मुफ्त में चश्मा दिया जाएगा। इसके अलावा जो परिवहन विभाग के द्वारा किए जाने वाले परिवर्तन के कार्य हैं, जिसमें हेलमेट चेकिंग है, फिटनेस वाहनों की चेकिंग है, इंश्योरेंस की चेकिंग है, ओवरलोडिंग की चेकिंग है, ये सारी चेकिंग अगले एक सप्ताह तक चला के हम लोग लोगों को जागरूक करने का प्रयास करेंगे।
खबर नवादा से है, जहां घने कोहरे में लिपटी सुबह ठंड का कहर जारी रहा। बता दें, मौसम पूर्वानुमान के अनुसार अगले तीन दिन तक घना कोहरा रहेगा और इसके साथ ही शीतलहर भी चलेगी। इसको लेकर जिले में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और ठंड से बचाव का सुझाव भी दिया गया। बता दें, घने कोहरे के चलते ट्रेन और बस की रफ्तार भी थम गई। हालात ये है कि ट्रेनों को समय पर नहीं चलाने की नौबत आ गई और तीस किलोमीटर की रफ्तार से अधिक गति से ट्रेन चलाना संभव नहीं हो पा रहा है।
ठंडा है, कोहरा किए हुए है।
हम्म।
बस को बोल रहे
तो
आग सुलगा रहे हैं, जला हुआ कोयला को उसी को ताप रहे हैं हम लोग।
सबको आग जला जला के ताप रहे हैं। इसी कोयला वाला गिरा हुआ थोड़ा बहुत उसमें जले हुए कोयला को हम सब
कोयला कम देता है।
हम्म।
बहुत कोयला कम है फिर भी।
बहुत कोहरा से घिरा हुआ है नवादा, बहुत ज़्यादा ठंड है। हम लोग सुबह मॉर्निंग वॉक में घूमने आते थे, अभी लेट से आ रहे हैं इतना ठंड के कारण।
कैसे गुजारा चल रहा है?
बस जैसे जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है यहाँ ठंड के कारण।
क्या?
खबर बेतिया से है, जहां शिकारपुर पुलिस ने एक अपहरण नाबालिग को बरामद किया और अपहरण में शामिल एक युवक को भी गिरफ्तार किया, जिसकी पहचान शिकारपुर थाना क्षेत्र के सैदपुर गांव निवासी ब्रिजेश राम के रूप में की गई है। वहीं इस मामले में थाना अध्यक्ष रामाश्रय यादव ने बताया कि बीते दो जनवरी को शादी की नीयत से एक नाबालिग का अपहरण कर लिया गया था, जिसके बाद मामले में नाबालिग के पिता ने प्राथमिकी दर्ज कराई। खबर भागलपुर से है, जहां सुल्तानगंज के कुम्हार गली में लाल पीर बाबा दरगाह में दो चोर ने दान पेटी से चोरी कर ली, जिसके बाद सुबह चोर द्वारा चोरी किए गए रुपयों को ग्रामीणों ने रंगे हाथ पकड़ लिया और मामले की सूचना पुलिस को दी। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने चोरों को गिरफ्तार कर मामले में छानबीन शुरू की।
देखिए भैया, हम अपना दोस्त के कारण ही चोरी किए हैं। दोस्त का दोस्त का बाप हॉस्पिटल में है, नहीं तो नहीं विश्वास है तो चलिए देखिएगा।
कहाँ घर हुआ तुम्हारा?
घाट रोड।
रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime tv.
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें S K B market dot in. S K B market dot in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके S K B market dot in से अब तक तीन लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। S K B market dot in, shopping सुकून के साथ।
देश की संस्कृति को बयां करते हैं हस्तशिल्प उत्पाद। आइए इसी हस्तशिल्प कारीगरी से घर लाएं हम खुशियों की सौगात।
आ गया है लखनऊ हस्तशिल्प महोत्सव चौबीस जनवरी से सात फरवरी, जहां होंगे अट्ठाईस राज्यों के हस्तशिल्प उत्पाद और प्रतिदिन भव्य सांस्कृतिक कार्यक्रम।
देश की संस्कृति से रंगे अपना जीवन। आइए लखनऊ हस्तशिल्प महोत्सव, काशीराम सांस्कृतिक कार्यक्रम स्थल, बंगला बाजार, आशियाना।
ब्रेक के बाद स्वागत है आप सबका। बढ़ते हैं खबर की ओर। खबर पश्चिम चंपारण बेतिया से है, जहां लाठी डंडे से हुई जम के मारपीट और पुराने जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच लाठी डंडे से जमकर मारपीट हो गई, जिसमें महिला समेत आधा दर्जन लोग अधिक जख्मी हो गए। बता दें, आनन फानन में सभी घायलों को इलाज के लिए अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज कराया जा रहा है।
सत्तर अस्सी बरस सर घर बा हमार। अब ये ब्राह्मण हमर सास ससुर दू पुश्तन हमार ऊपर खत्म हो गइल। ये बरा कहता लोग जमीन हमनी के ह। ईटा धर ईटवा उठा के लगल लोग बीगे। हमर मालिक साहब गने गेहूं हम गइनी त कहने का ईटवा बिगता नहीं जा, तो हमरा के रामधनी खड़ंजा पर पटक देला।
छेका हुआ था, फिर दूसरा जमीन छेकने की कोशिश कर रहा था, तो हम लोग ईटा हटाए इसलिए मारा।
बताया जा रहा है कि लाठी डंडे से मारपीट हुआ है।
हाँ, लाठी डंडे से हुआ।
घर में टांग के ले आकर सब कोई रामधनी, अर्जुन, भूखल, मंटू, रक्षा, जोगिंदर, नितेश, रुपेश, आई उनका मम्मी के नाम का, का उनका माने पत्नी, रामधनी के पत्नी, सब कोई खींच के ले जाके इतना मार मारा लोग, काट भाला भाला गड़ासी सब कुछ काट दिया है लोग।
अभी झगड़ा करके तेलिया टोला से आए हैं, जिसमें सात पर्सन है, तीन शर्मा परिवार से और चार यादव परिवार से आए हैं। उसमें से एक दो लोगों की हालत ज़्यादा गड़बड़ है, बाद बाकी लोग खतरे से बाहर थे।
खबर पश्चिम चंपारण बेतिया से है, जहां रामनगर कर्पूरी आवास आश्रम में कवि पर एंथोनी दीपक के स्मारक बनाने को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया। बता दें, इस दौरान मुखिया संघ के पूर्व अध्यक्ष और वर्तमान उपसभापति प्रतिनिधि ने कहा कि ऐसे विभूतियों को याद करने के लिए इनकी जयंती मनाया जाना चाहिए। साथ ही आने वाली पीढ़ियों को उनसे सुख मिले, इसके लिए उनका स्मारक निर्माण होना चाहिए और इसके लिए एक स्मारक निर्माण कमेटी का गठन करके अविलंब प्रयास शुरू किया जाए। बता दें, इस मौके पर जदयू प्रखंड अध्यक्ष संजय मिश्रा के साथ अन्य गणमान्य व्यक्ति वहां पर उपस्थित थे।
लगातार चार दशकों तक रामनगर में अपनी सेवाएं दी। विविध क्षेत्रों में साहित्यिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या कला के क्षेत्र में उन्होंने कार्य किया। तो उनकी आगामी जयंती मनाने हेतु आज रामनगर के प्रबुद्ध जनों की बैठक नगर के कर्पूरी आश्रम में हुई और इसमें दो प्रस्ताव आए कि जो उनके नाम पर एक स्मारक समिति बनाई जाए, तो स्मारक समिति का एक प्रस्ताव आया और दूसरा प्रस्ताव आया कि उनको मूर्तिमान किया जाए। रामनगर का जो ओवर ब्रिज है, ओवर ब्रिज का जो उत्तरी ढलान का गोलंबर है वह उनके नाम पर नामकरण करने की बात आई। ये दोनों प्रस्ताव आए और दोनों प्रस्तावों के बाद यह कार्रवाई की गई कि इस कार्य को आगामी रूपरेखा देने हेतु नगर के अंचलाधिकारी महोदय को लिखा जाए, साथ ही नगर परिषद को भी लिखा जाए और वहां से पारित कराने के बाद अगली कार्रवाई होगी।
खबर मधुबनी से है, जहां जिला के बिस्फी प्रखंड क्षेत्र में प्रभारी डॉक्टर मिराज अकरम के निर्देश पर अवैध रूप से संचालित नर्सिंग होम के स्वास्थ्य विभाग की एक टीम ने जांच की। बताया जाता है कि अवैध रूप से प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न जगहों पर दर्जनों नर्सिंग होम एवं क्लिनिक संचालित हैं, लेकिन जांच की भनक पाते ही कुछ नर्सिंग होम के संचालक अपने नर्सिंग होम में ताला मारकर फरार हो गए। वहीं जांच दल ने बताया कि जांच के दौरान पायल नर्सिंग होम बिस्पी एवं लाइफ केयर क्लिनिक सुन्नी पोखर तथा Jeevan Jyoti health care centre Noorchak खुला पाया गया, जिसके बाद नर्सिंग होम की साफ सफाई, निबंधन, पारा मेडिकल स्टाफ एवं डॉक्टरों के बारे में संचालक से विस्तार से जानकारी ली गई।
हमारी मैं एक ठो महिला इसमें सीखने आती है, उससे मुलाकात।
क्या यहाँ कौन डॉक्टर सिखाते हैं?
डॉक्टर का नाम हम नहीं जानते हैं, वो नहीं बता सकते।
तो
कौन सीखने आती है उसको बुलाई बुलाइए जरा।
उसी को तो खोज रहे हैं, मिलिए नहीं रही है।
तो आप तेरह दिन
कौन कौन डॉक्टर किया ऑपरेशन?
डॉक्टर के नाम मालूम?
के ले कौन लेके आया आपको यहाँ? यहाँ कौन लेके? आप कौन है यहाँ? गार्जियन के क्या आशा है आप?
उसकी कौन है आपको पेशेंट की? उसकी साउस है।
कौन, किसके थ्रू आप आए हैं?
आप आपको कोई बोला था यहाँ आने के लिए या आप खुद आ गए? आपको कैसे पता कि यहाँ पे हॉस्पिटल?
नहीं नहीं कोई निकल के आवे ले।
यहाँ डॉक्टर और नर्सेज और जो भी स्टाफ है वो हमको नहीं मिले कोई।
एक सेकंड,
यहाँ पेशेंट मिला।
ठीक, तो क्या कुछ यहाँ मतलब जो है सरकार का जो गाइडलाइन है, जो नर्सिंग होम चलाने का गाइडलाइन है।
गाइडलाइन के मुताबिक हमको देखना था रजिस्ट्रेशन नंबर, चिकित्सकों की उपस्थिति, A N M, G N M की उपस्थिति, पारा मेडिकल स्टाफ की उपस्थिति, fire safety, bio waste, outdoor register की जांच, इंडोर रजिस्टर की जांच, ओ टी की जांच, जीवन रक्षक दवा की जांच, ऑक्सीजन की उपलब्धता, भर्ती रोगों की विशिष्ट विस्तृत जानकारी। तो भर्ती रोग तो मिले लेकिन जानकारी नहीं मिली स्टाफ के अभाव के कारण।
आज के लिए बिहार की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें S K B market dot in. S K B market dot in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके S K B market dot in से अब तक तीन लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। S K B market dot in, shopping सुकून के साथ।
पहुंचेंगे हम वहां जहां हर खबर दबाई जाती है। दिखाएंगे वो जो आपकी नजरों से रहता है ओझल। पहुंचेंगे हर जिले के कोने कोने तक। जिले की हर खबर से आपको कराएंगे रूबरू। खबरों में रफ्तार, बेखौफ अंदाज, प्रदेश में बनेंगे आपकी आवाज। Prime TV, सच साहस और सरोकार।